दोस्तों, मैं सबसे पहले आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, इसलिए क्योंकि हमारे इस चैनल genius maker पर वन मिलियन सब्सक्राइबर्स हो गए हैं। मतलब कि पूरा पूरी दस लाख लोगों का एक समूह बन चुका है, जिसमें आप भी इसमें एक मेंबर के रूप में हैं। तो दोस्तों, इसके लिए मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा। और यहाँ तक पहुँचने में हमसे जो भी भूल हुई होगी, जो भी त्रुटि हुई हुई होगी, गलती हुई होगी, इसके लिए मैं एकदम तहे दिल से क्षमा चाहता हूँ और आप क्षमा करेंगे, मुझे उम्मीद भी है। तो ये वन मिलियन के बाद ये पहला वीडियो है और इस वीडियो में हम वृत्त पर चर्चा करने वाले हैं, Circle के ऊपर। मैं Circle के ऊपर, वृत्त के ऊपर कोई भी स्पेशल वीडियो नहीं बनाया है, तो इस वीडियो में एकदम बेसिक लेवल से, एकदम ग्राउंड लेवल से स्टार्ट करेंगे, ऐसा कि दूध पीने वाला बच्चा भी समझ समझ जाएगा। <laughs> अब ऐसा नहीं समझिएगा कि दूध पीने वाला बच्चा एक्चुअल में, लेकिन हाँ, अगर आप कुछ भी नहीं जानते हैं तो भी आपको समझ में एकदम आ जाएगा गारंटी रूप से। देखिए, अगर हम Circle में जाते हैं ना, तो इसमें बहुत सारे टर्म्स हैं, कंडीशंस हैं, थ्योरम हैं, बहुत सारे कंसेप्ट हैं, तो सारा चीज पर तो चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन जहां से हमको चलना है उसका चर्चा करेंगे। जैसे कि vrit kya hai, वृत्त का क्षेत्रफल कैसे निकाला जाएगा, इसका परिधि कैसे निकाला जाएगा, ठीक है, जीवा क्या होता है, व्यास क्या होता है, ये सारे चीजों पर पहले चर्चा करेंगे। और कुछ सवाल भी लेकर आया हूं, तो सवाल को भी क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। और ऐसे ऐसे सवाल जो हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बेसिकली पूछे जाते हैं, वैसे ही सवाल को हम यहाँ पर लेकर आए हैं। तो इस वीडियो में बने रहिए अंत तक, बहुत ही अच्छा वीडियो है। तो सबसे पहले आप कॉपी पेन निकाल लीजिए और मेरे साथ शुरू हो जाइए, और जो जो चीज़ें मैं बताऊंगा उसको नोट करते चलिएगा ताकि आपको वो बाद में रिवीजन में काम आवे। चलिए, तो वृत्त यानी कि Circle, देखिए geometry में जो है Circle आप जरूर देखे होंगे, इसके विषय में थोड़ा मोड़ा जरूर पढ़े होंगे, अगर नहीं पढ़े तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, सारा चीज समझ में आ जाएगा, लेकिन देखे तो जरूर होंगे। सर्कुलर आकृति का कोई चीज, जैसे कि कुआं हो गया, हालांकि अगर हम पूरा कुआं की बात करेंगे तो एक बेलनाकार है, लेकिन केवल हम एक पृष्ठ का बात करेंगे या फिर कुआं का जो नीचे का सतह होता है अगर उसका बात करेंगे तो फिर वो क्या हो जाएगा, वृत्त हो जाएगा, एक Circle हो जाएगा। और फिर गिलास का जो ऊपरी सतह होता है वो भी एक वृत्ताकार है, या फिर जैसे कि हम घड़ी पहने हुए हैं, ये जो घड़ी है जो ऊपर में आपको दिख रहा है ये भी क्या है, वृत्ताकार है, सर्कुलर है। तो दैनिक जीवन में हम लोग ऐसे आकृति को देखते रहते हैं, बस आ रही है। तो ये जो वृत्त है ना, ये जो Circle है ना, ये टू डी आकृति का है। किस आकृति का है, टू डी। टू डी का मतलब होता है टू डायमेंशन, यानी द्विविमीय, अर्थात इसमें केवल लंबाई चौड़ाई आंका जा सकता है, आप ऊंचाई इसका नहीं आंक सकते हैं। आप कहेंगे कैसे नहीं आंक सकते हैं, कुआं है, कुआं एक वृत्ताकार है ऊपर में, उसका ऊंचाई ज्ञात कर देंगे, नहीं भाई, फिर वो बेलनाकार में आ जाएगा।
देखिए, केवल आप लंबाई चौड़ाई, एकदम एक पृष्ठ लीजिए, ऐसा पृष्ठ जो बहुत ही पतला हो, बहुत ही पतला, मतलब केवल इमेजिन कर सकते हैं, उसको हम देख नहीं सकते हैं, ठीक है। उस समतल की बात कर रहे हैं, उस पृष्ठ की बात कर रहे हैं। अगर एक लेयर लेंगे तब उसी को हम लोग वृत्त कहते हैं, मतलब उसका कोई मोटाई नहीं होता है। अगर हम वृत्त का अगर चर्चा कर रहे हैं तो इसका कोई मोटाई नहीं है, ठीक है। लंबाई चौड़ाई हो सकता है लेकिन मोटाई बिल्कुल भी नहीं है। या फिर अगर बिंदु की बात करें, जैसे कि अगर बोला जाता है बिंदु, अब यहाँ पर ये दिख भी रहा है, अगर चाहेंगे इसका लंबाई चौड़ाई ज्ञात करने के लिए ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि बिंदु जो होता है ना, ना इसका लंबाई होता है और ना ही चौड़ाई, एक छोटा सा स्पेस है जिसका ना लंबाई होता है और ना ही चौड़ाई, उसी को हम लोग बिंदु कहते हैं, ठीक है। लेकिन जब हम लिखते हैं कलम से या फिर अपने मार्कर से लिखते हैं तो ऐसा लगता है कि इसका भाई चौड़ाई कैसे नहीं नाप सकते हैं, लंबाई कैसे नहीं नाप सकते, माप सकते हैं, लेकिन एक्चुअल में वैसा रहता नहीं है। हम लोग देखने के लिए थोड़ा सा बड़ा लिखते हैं, है कि नहीं। चलिए, तो उधर जाएंगे तो बहुत सारी चीजें हो जाएंगी। तो देखिए ये टू डी आकृति है, यानी द्विविमीय आकृति है, जैसे आयत हो गया, वर्ग हो गया, चतुर्भुजाकार आकृति हो गया, बस वैसा ही ये आकृति है, क्लियर। और थ्री डी में क्या होता है, जैसे बेलनाकार हो गया, गोलाकार हो गया, या फिर घनाभाकार या घनाकार, तो वो सब थ्री डी में आता है। ये है टू डी आकृति। चलिए, अब सबसे पहले बात ये उठता है कि वृत्त है क्या, वृत्त है क्या। देखिए एकदम सुनिएगा ध्यान से। किसी निश्चित बिंदु से, क्या बोले हम, किसी निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित बिंदुओं के पाथ को हम लोग क्या कहते हैं, वृत्त कहते हैं। मतलब यह हुआ कि यहां पर एक निश्चित बिंदु है, क्या है, एक निश्चित बिंदु है, और यहां पर क्या है, बहुत सारे बिंदु हैं, क्या है, बहुत सारे बिंदु हैं, और हर बिंदु जो है इस निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित हैं। तो ऐसे ही आकृति को हम कहते हैं क्या चीज, वृत्त कहते हैं। बस आई। अब यहां पर आप कहेंगे कहां भाई ये, ये मतलब कहां बिंदु हमको दिख रहा है। देखिए मैं आपको बता दूं, अगर हम कोई रेखा खींचते हैं, जैसे कि ये वाला हम रेखा खींचे, तो ये रेखा वैसे नहीं बना है, इसमें अरबों खरबों बिंदु हैं, अरबों खरबों बिंदु, और हर बिंदु को मिलने से एक रेखा का निर्माण होता है, एक रेखा खंड का निर्माण होता है। तो उसी तरह से ये जो वृत्त है ना, इसमें भी बहुत सारे बिंदु हैं, अरबों खरबों बिंदु, ठीक है, और हर बिंदु जो है इस निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित हैं। बस यही आपको नोट करना है और ज्यादा कुछ नहीं, ठीक है। चलिए, ये हो गया कि वृत्त क्या है। अब वृत्त में क्या क्या चीजें हैं वो भी जानना पड़ेगा। केवल जान जाएंगे कि भाई ये आदमी है, अब आदमी के अंदर में क्या है, नाक मुंह कान किधर है, ये सब भी लोकेशन पता होना चाहिए। तो देखिए इस वृत्त में ये जो निश्चित बिंदु है, ये जो आप निश्चित बिंदु देख रहे हैं ना, इसी को हम लोग कहते हैं केंद्र। क्या कहते हैं, केंद्र, यानी सेंटर।
याद रहेगा, ये हो गया सेंटर। अब इस सेंटर से हम इस वृत्त के किसी भी एक बिंदु से अगर हम मिला देंगे, मान के चलिए एक बिंदु यहां उठाएं हम और क्या किए, इस निश्चित बिंदु से हम मिला दिए, ऐसे करके क्या किए, ऐसे करके मिला दिए, तो ये वाला जो है ये कहलाएगा त्रिज्या। क्या कहलाएगा? त्रिज्या। चलिए इसको भी लिख देते हैं, ये हो जाएगा त्रिज्या अर्थात रेडियस। क्लियर? और ये हर जगह क्या होगा, समान होगा। जैसे कि यहां से लेकर के यहां तक का जो भी डिस्टेंस होगा वो यहां से लेकर यहां तक होगा, वो यहां से लेकर के यहां तक होगा, वो यहां से लेकर के यहां तक होगा, हर जगह समान होगा, क्योंकि हर बिंदु जो है इस निश्चित बिंदु से समान दूरी पर मौजूद है। चलिए, तो ये त्रिज्या हो गया। अब ये सबको हटाता हूं थोड़ा। अब आगे चलते हैं। अब क्या करते हैं, आगे चलते हैं। देखिए आप इस वृत्त में दो बिंदु लीजिए, दो बिंदु लीजिए। हम यहां पर एक बिंदु ये वाला ले लिए और एक बिंदु इधर ले लिए। अगर हम ये दोनों बिंदु को आपस में मिला देंगे ऐसे करके एकदम आराम से, तो ये वाला जो रेखाखंड है ये कहलाएगा क्या चीज, जीवा। क्या कहलाएगा? जीवा। चलिए इसको भी इधर हम लिख देते हैं, ये हो गया जीवा। अगर इंग्लिश में कहा जाए इसे तो कहते हैं कॉर्ड। क्लियर? कोई दिक्कत यहां तक समझने में? एकदम समझते जाइएगा कि कौन सा चीज क्या है। और ये जो बाहर वाला आप देख रहे हैं इसका भी कोई नाम है, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं परिधि। क्या कहते हैं? परिधि, अर्थात Circumference. क्लियर? अगर त्रिभुज रहता था या फिर चतुर्भुज रहता था तो हम लोग परिमाप कहते हैं, लेकिन वृत्त में क्या होता है कि स्पेशल नाम दिया गया है परिधि, Circumference. चलिए अब ये सारी चीजें हो गई, और भी बहुत सारी चीजें हैं। जैसे मान के चलिए ये वाला जीवा है, इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिलाया था, मतलब दो पॉइंट को अगर मिला दिए तो वो वाला जो डिस्टेंस आपको दिख रहा है, जो वो रेखाखंड दिख रहा है वो जीवा है। कभी-कभी होता क्या है कि मान के चलिए इधर एक पॉइंट है, इधर क्या है, एक पॉइंट है। अब इस पॉइंट को लिए और एक पॉइंट हम यहां वाला ले लिए। अब जब दोनों पॉइंट को हम मिलाएं तो क्या हुआ कि सेंटर से वो पार हो गया। मतलब ये वाला जो आप रेखाखंड देख रहे हैं ना, वो सेंटर से पास हो गया। ये वाला क्या है, सेंटर है। अब इस सेंटर से पास हो गया, तो ये वाला जो बड़ा वाला जीवा है ना, इसको हम लोग व्यास कहते हैं। क्या कहते हैं? व्यास, यानी कि डायमीटर। चलिए इसको भी इधर हम लिख देते हैं। ये क्या हो जाएगा, ये बड़ा वाला पूरा हो जाएगा व्यास अर्थात डायमीटर।
बात समझ आ रही है? बात समझ आ रही है? तो वृत्त में सबसे बड़ी जो जीवा है वो होती है ये व्यास, डायमीटर। यही सबसे बड़ी जीवा हो सकती है, इससे बड़ा और कोई जीवा नहीं रहेगा। ठीक है, चलिए यहां तक समझ में आ गया। अब ये सब तो वृत्त के Circle के अंग हो गए। अब हम इसका क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, इसका परिमाप कैसे निकालेंगे, उस पर आते हैं। ठीक है, चलिए तो नेक्स्ट पेज में हम चलते हैं। फिर से बनाना पड़ेगा हमको क्या चीज, वृत्त बनाना पड़ेगा। क्या बनाना पड़ेगा? वृत्त। इधर बना ही देते हैं, टेढ़ा मेढ़ा बनेगा क्षमा कीजिएगा। ये हो गया, इसको हम मान लेते हैं आर, रेडियस को क्या मान लिए, आर मान लिए। अब अगर इसका क्षेत्रफल निकालना हो, सबसे पहला कंडीशन, सबसे पहला नंबर, या फिर अगर व्यास निकालना हो, क्या चीज, व्यास अर्थात डायमीटर, तो यहां लिखेंगे व्यास, व्यास बराबर हो जाएगा टू आर. क्या हो जाएगा? टू आर। अब ये टू आर कैसे हुआ भाई? देखिए यहां से लेकर यहां तक का जो भी डिस्टेंस होगा वो यहां से लेकर के यहां तक होगा। व्यास क्या है? व्यास सबसे बड़ी जीवा है, मतलब इसको आप पूरा अगर मिला देंगे तो यहां व्यास बन जाएगा ये वाला। तो यहां से यहां तक आर और यहां से यहां तक आर, जब दोनों को जोड़ेंगे तो टू आर तो हो जाएगा। इसीलिए व्यास बराबर क्या हो जाता है, टू आर. और इसी तरह से आर मतलब कि त्रिज्या अगर निकालना हो तो व्यास का क्या करेंगे, व्यास बटा में दो हो जाता है। इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, आर बराबर में क्या हो जाएगा, व्यास बटा में दो। तो कई बार क्वेश्चन में क्या होता है, व्यास दिया रहेगा और फिर आपको क्षेत्रफल निकालने के लिए कहा जाएगा। तो व्यास दिया गया तो व्यास को आप दो से अगर डिवाइड कर देंगे तो त्रिज्या मिल जाएगा, है कि नहीं। चलिए वो सारी चीजें समझ में आ जाएगी आपको बाद में। अब दूसरा चीज है, दूसरा चीज आता है वृत्त का क्षेत्रफल। क्या आता है? वृत्त का क्षेत्रफल। हम आपको बता दें, देखिए वृत्त में बहुत सारे कंडीशन है, बहुत सारे थ्योरम हैं। यहाँ पर केवल आपको शॉर्ट में हम समझा दिया, एकदम बेसिक चीज आज हमको बता रहे हैं इसीलिए, ठीक है। अब इससे एडवांस की ओर चलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। इसके लिए आपको चिंता नहीं करना है, ऐसा नहीं सोचना है कि भाई इतने अब बताएं, इसमें बहुत सारी चीजें और होती है। हाँ थोड़ा मोड़ा अभी भी बता देंगे, ठीक है, और बाद में बताएंगे। चलिए वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल क्या चीज होता है, पाई आर स्क्वायर. क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. तीसरा नंबर, ठीक है। अब पाई क्या होता है ये आपको पता होगा, पाई क्या है, एक कांस्टेंट है जिसका मान क्या होता है बाईस बटा सात। हालांकि एक अपरिमेय संख्या है, लेकिन हम लोग बाईस बटा सात लिख देते हैं या फिर थ्री पॉइंट वन फोर इसका मान रखते हैं, सबको पता होगा और क्वेश्चन बनाएंगे तो क्लियर हो जाएगा। ये वृत्त का क्षेत्रफल, अगर क्षेत्रफल निकालना हो तो इससे हम निकाल सकते हैं। या फिर अगर होता क्या है, कभी-कभी आपको त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल निकालना पड़ता है। जैसे कि ये, ये वाला वृत्त है, आपको यहाँ पर एंगल दिया रहेगा, मान के चलिए थीटा एंगल है, अब इसका निकालना है, ये वाला जो आप भाग देख रहे हैं इसका क्षेत्रफल निकालना है या फिर इसका क्षेत्रफल निकालना है, तो कैसे निकालेंगे? तो यहीं पर क्या हो जाएगा, कुछ नहीं करना है, थीटा बटा तीन सौ साठ क्या लिखना है, थीटा बटा 360 पाई आर स्क्वायर। मतलब जो भी एंगल दिया रहेगा और जिधर का एंगल यहां पर पुट करेंगे आप उधर ही का क्षेत्रफल निकलेगा। जैसे कि मान के चलिए आपको इधर वाला का क्षेत्रफल निकालना है तो ये वाला एंगल यहां पर रखना पड़ेगा, और यदि इधर वाला आप एंगल रख रहे हैं तो फिर ये वाला क्षेत्रफल निकलेगा। ठीक है, जैसे कि सपोज कीजिए हम यहाँ पर फॉर एग्जांपल लेते हैं, अगर रेडियस सपोज कीजिए एक वृत्त है, क्या है, वृत्त है। अब इसका रेडियस जो है वो है सात सेंटीमीटर, और यहाँ पर, यहाँ पर जो यहाँ पर दिया गया है ये वाला एंगल, क्या दिया गया है, एंगल, ये एंगल दिया गया है 60 डिग्री। अब बोला जाएगा कि भाई ये वाला जो भाग आप देख रहे हैं इसका क्षेत्रफल निकालिए, तो कुछ नहीं करना है, यहाँ क्या करेंगे, थीटा की जगह पर रख देंगे 60, क्योंकि भाई ये वाला भाग का क्षेत्रफल निकालना है, ये वाला है कि नहीं, तो यहाँ लिखेंगे 60 बटा में क्या हो जाएगा, 360 हो जाएगा। फिर यहाँ पाई, पाई का मान हम लोग जानते हैं कि क्या होता है, बाईस बटा सात होता है, और गुना में आर का स्क्वायर, तो आर की जगह पर सात है तो सात गुने सात हो जाएगा, स्क्वायर का मतलब यही होता है। ये सात सात कट जाएगा, ये जीरो जीरो कट गया, छः कम छः, छः छः छत्तीस कट गया, ठीक है। अब इसको काटिए, ग्यारह दूनी बाईस हो जाएगा और तीन दूना छः हो जाएगा। अब ग्यारह से सतहत्तर हो गया, सतहत्तर बटा तीन। अब जो भी अगर सेंटीमीटर में दिया गया है सेंटीमीटर क्यूब और स्क्वायर, अगर मीटर में दिया गया तो सेंटीमीटर स्क्वायर। देखिए क्षेत्रफल निकाल रहे हैं, इसीलिए यूनिट का स्क्वायर होगा, ऐसा नहीं क्यूब, क्यूब आयतन के लिए होता है, वॉल्यूम के लिए होता है। क्लियर? तो इस तरह करके आप क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। तो ये हो गया एक जनरल फार्मूला। क्या हो गया, जनरल फार्मूला। अगर आपको पूरा वृत्त का क्षेत्रफल निकालना हो तो पूरा वृत्त मतलब 360 डिग्री बन रहा होगा, तो यहाँ थीटा की जगह पर 360 रख देंगे, नीचे भी 360 है, कट के तो कुल मिलाकर के पाई आर स्क्वायर ही बचेगा। तो अगर पूरा वृत्त के अगर क्षेत्रफल निकालना हो तो इस फार्मूला से निकालेंगे, और फिर अगर किसी वृत्त के भाग को निकालना हो, मतलब त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल निकालना है, तो फिर इस फार्मूला का प्रयोग करेंगे। फिर वृत्तखंड भी आता है, जैसे कि कभी-कभी होता क्या है कि ऐसे रहेगा और ये वाला भाग का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा, तो इस सब पर भी हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। ये वाला भाग का क्षेत्रफल कैसे निकाला जाएगा, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालें, बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। ठीक है, कभी-कभी एकदम बहुत ही ईजी रहता है क्वेश्चन में निकालने के लिए, तो ऐसा आप, आप भी निकाल सकते हैं दिमाग लगा करके, लेकिन खैर बाद में बताएंगे, चिंता नहीं करना है। चलिए, तो वृत्त का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा ये भी आपको पता चल गया। अब आता है वृत्त का परिधि, तीसरा नंबर, तीसरा नंबर वृत्त का परिधि। वृत्त का परिधि बराबर क्या चीज होता है, टू पाई आर. मतलब इस फार्मूला, फार्मूला से आप परिधि निकाल सकते हैं। जैसे अगर मान के चलिए इसके चारों तरफ का अगर लंबाई निकालना हो तो फिर इस फार्मूला से निकाल दीजिए। अगर केवल आपको रेडियस पता रहेगा, केवल यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस पता रहेगा, तो फिर आप परिधि निकाल सकते हैं। या फिर क्षेत्रफल भी, केवल रेडियस अगर पता रहे तो क्षेत्रफल भी निकाल सकते हैं पूरे वृत्त का। ठीक है, चलिए अब इसी तरह से क्या होगा, अगर हम थोड़ा सा एडवांस में चले जाते हैं तो इसमें भी क्या होता है, थीटा बटा में हो जाएगा 360 और क्या हो जाएगा टू पाई आर.
कभी कभी होता क्या है कि केवल ये वाला आपको निकालने के लिए कहा जाएगा। देखिए ये वाला यहाँ से लेकर के इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक का डिस्टेंस, जैसे कि मान के चलिए केंद्र है ओ और ये वाला है ए और ये वाला है बी, एक पॉइंट इधर मान लीजिए सी है, ठीक है। तो ओ मतलब कि ए सी बी ये वाला डिस्टेंस आपको फाइंड आउट करने के लिए कहा जाएगा। तो फिर आप थीटा बटा तीन सौ साठ टू पाई आर वाला फार्मूला लगा दीजिएगा, या थीटा का मान जो भी रहेगा उसको रख दीजिएगा, आर का मान जो भी रहेगा रख दीजिएगा, है कि नहीं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मान के चलिए ये आर के जगह पर, इस आर के जगह पर जैसे कि मान के चलिए एक वृत्त है, अब यहाँ पर ये आर के जगह पर सपोज कीजिए कि फोर्टीन, 14 मीटर है, क्लियर। अब यहाँ पर जो एंगल है, ये वाला एंगल वो 120 डिग्री दिया है। अब निकालना है, देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस ये वाला निकालना है। अब अगर ये वाला निकालना है तो बस इस फार्मूला से निकाल देंगे। थीटा की जगह पर क्या रखेंगे, थीटा की जगह पर रखेंगे 120, तो 120 हो जाएगा, डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा 360 हो जाएगा टू पाई आर, तो दो, अब पाई के मान बाईस बटा सात होता है और आर कितना है चौदह है, सात कम सात, सात दूना चौदह, एक जीरो जीरो कट गया, बारह कम बारह, बारह तीन छत्तीस, अब यहाँ हो जाएगा बाईस दूनी चौवालीस दूनी अट्ठासी, अट्ठासी बटा तीन, अब अट्ठासी को अब तीन से डिवाइड कीजिए, उतना मीटर क्या हो गया स्क्वायर आंसर हो गया, मतलब कि स्क्वायर बोलते हैं मीटर होगा केवल, क्योंकि डिस्टेंस है ना, ये परिधि है, क्या है परिधि, परिधि मतलब डिस्टेंस, तो ये मीटर में ही आएगा, ऐसा नहीं कि स्क्वायर, क्षेत्रफल रहता तब स्क्वायर में आता, बस आई। और अगर पूरा वृत्त का परिधि निकालना है तो फिर इस फार्मूला से निकालिए, टू पाई आर, दो बाईस बटा सात और आर का मान जो भी रहेगा रख दीजिए, पूरा ये डिस्टेंस बाहर वाला निकल जाएगा। तो ये सब चीजें हैं छोटी छोटी छोटी, ये सब आप जानते भी होंगे, कोई बड़ी चीज नहीं है। चलिए, तो ये क्या हो गया, परिधि हो गया। तो यहाँ पर आपने तीन चीज सीखा, तीन चीज क्या सीखा कि भाई व्यास बराबर होता है टू आर, मतलब कि आर बराबर व्यास बटा दो, वृत्त का क्षेत्रफल इस फॉर्मूला से निकालेंगे, वृत्त का परिधि जो है इस फॉर्मूला से निकालेंगे। एक छोटा सा और भी कंडीशन है वृत्ताकार वलय। क्या है वृत्ताकार वलय, हम चाहेंगे तो उसको यहीं पर समझा सकता हूं। जैसे कभी-कभी होता क्या है कि कोई वृत्त है, ऐसे करके कोई वृत्त है, और वृत्त के अंदर भी क्या है, एक वृत्त है, वृत्त के अंदर भी एक वृत्त है, और ये क्या है, मतलब कि समकेंद्रीय है, मतलब केंद्र जो है दोनों का सेम है, क्लियर। अब ये जो छोटा वाला जो आप वृत्त देख रहे हैं, Circle देख रहे हैं, इसका रेडियस सपोज कीजिए आर है, और ये बड़ा वाला जो आप वृत्त देख रहे हैं इसका रेडियस मतलब कैपिटल आर है। अब आपको अगर ये वाला भाग का क्षेत्रफल निकालना हो, ये वाला भाग का, तो फिर कैसे निकालेंगे, तो ये भी इजी है, कुछ नहीं करना है। अगर क्षेत्रफल निकालना है, ये वलयकार जो आकृति दिख रहा है उसका, ये बीच वाला भाग का नहीं, ये वाला जो रंगा हुआ भाग है उसका निकालना है, ठीक है। तो सर्कुलर वृत्त का क्षेत्रफल यहाँ लिख देते हैं चौथा नंबर में, ठीक है, वो या फिर वलयाकार, वलयाकार वृत्त का क्षेत्रफल बराबर क्या चीज हो जाएगा, ये बड़ा वाला अगर वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे तो इसमें सारा चीज आ जाएगा, सारा चीज, ठीक है। मतलब कि पाई कैपिटल आर का कर देंगे स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा, पूरा वृत्त का क्षेत्रफल हो जाएगा। हम लोग जानते हैं कि भाई वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, मतलब ये बड़ा वाला अगर रेडियस लेंगे तो पूरा निकल जाएगा, उसमें से हम क्या करेंगे, घटा देंगे छोटा वाला का, यानी छोटा वाला का रेडियस कितना है, आर है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, पाई और स्मॉल आर का स्क्वायर। तो बड़ा वाला जो वृत्त था यानी पूरा जो कवर कर रहा था उसका क्षेत्रफल में से ये छोटा वाला को हटा दिए, ठीक है, माइनस कर दिए, तो फिर ये वाला क्षेत्रफल बच जाएगा। अब यहाँ क्या करेंगे, पाई को कॉमन लेंगे, अब ये कैपिटल आर का स्क्वायर माइनस में स्मॉल आर का स्क्वायर बचेगा, तो ये एक फार्मूला बन गया। हालांकि यहाँ पर कोई विशेष फार्मूला नहीं है, लेकिन ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत समझने में? चलिए, तो आप वृत्त के विषय में भी समझ गए और फिर यहाँ पर फार्मूला वगैरह के विषय में भी बता दिए। थोड़ा मोड़ा और भी अगर कंडीशन जानना चाहें तो ये भी जान सकते हैं। जैसे कि मान के चलिए इसको क्या कहते हैं, जीवा कहते हैं। देखिए जितना इस केंद्र से, इस केंद्र से जितना दूर जीवा रहेगा उतना वो जीवा जो है छोटा होता चला जाएगा। और ये बहुत बड़ा कंडीशन ये है कि यदि केंद्र से समान दूरी पर दो जीवाएं अगर स्थित हो तो फिर वो जीवाएं जो है बराबर हो जाती है, या फिर अगर दो जीवाएं आपस में बराबर हो तो वो केंद्र से समान दूरी पर स्थित रहते हैं। जैसे कि एक जीवा यहां पर है और एक जीवा सपोज कीजिए हम यहां खींचें, अब पता चला कि भाई सपोज कीजिए ये वाला है ए बी, तो ए बी का जो डिस्टेंस है वो सी डी, ये सी डी है, सी डी के डिस्टेंस के बराबर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला जीवा और ये वाला जीवा इस केंद्र से समान दूरी पर क्या है, सिचुएटेड है, स्थित है, ठीक है। ये आपको समझना है। और यहाँ पर सिचुएटेड है कहने का मतलब अब यहाँ पर ऐसा नहीं कि तिरछा ऐसे लीजिएगा, कभी ऐसे लीजिएगा, कभी ऐसे करके, नहीं, परपेंडिकुलरली आपको लेना पड़ेगा, क्लियर। या फिर इस तरह से आप इसको अगर समांतर में लेते तो फिर आपको ज्यादा समझ में आता, ठीक है। चलिए, तो ये सब चर्चा हम बाद में करेंगे, एकदम चिंता आपको नहीं करना है। ऐसा नहीं कि सब छोड़ दे रहे हैं, बहुत सारा चीज़ अभी सीखना है इसमें। अरे भाई टेंशन क्यों ले रहे हो, पहले क्वेश्चन तो बनाओ इससे रिलेटेड, ताकि आपको महसूस होवे, फील होवे कि हाँ भाई क्वेश्चन हमसे थोड़ा मोड़ा बन रहा है। चलिए अब हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number one, question number one में क्या कहा गया है, सबसे पहले यहां लिखते हैं सॉल्यूशन। बोला गया है एक वृत्ताकार बाग का जो व्यास है, एक वृत्ताकार बाग है, यहां पर सपोज कीजिए ये वाला बाग है, उसका जो व्यास है वो 210 मीटर है, मतलब ये वाला जो है वो 210 मीटर है, ठीक है। इसका क्षेत्रफल कितना होगा, एकदम सिंपल है, अगर क्षेत्रफल निकालना हो तो हमें रेडियस पता करना पड़ेगा। तो हम लोग जानते हैं कि त्रिज्या, आर बराबर में होता है व्यास बटा दो, यानी व्यास क्या होता है, व्यास बटा में होता है दो। तो व्यास यहाँ दिया गया है 210, तो बटा में हो जाएगा दो। जब कट छट करेंगे तो कितना आएगा, 105 आएगा, मतलब इतना मीटर त्रिज्या, मतलब इसका आधा ही ना होगा जी। अरे व्यास जो होता है त्रिज्या का दोगुना होता है, तो उसका आधा होगा त्रिज्या। अब निकालना है क्षेत्रफल। <coughs> तो क्षेत्रफल बराबर क्या चीज हो जाएगा, बाग का क्षेत्रफल। यहाँ लिखेंगे क्या चीज, बाग का क्षेत्रफल, बाघ नहीं बोल रहे हैं, बाग बोल रहे हैं। क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर होता है, पाई आर स्क्वायर, तो पाई का मान हो जाएगा बाईस बटा सात और गुना में आर, आर के जगह पर क्या रहेगा 105, तो हो जाएगा 105 गुना 105, क्योंकि यहाँ पर क्या है स्क्वायर है, स्क्वायर का मतलब दो बार गुना करना पड़ेगा। अब इसको काटिए, सात एकम सात और सात पच, सात एकम सात, फिर सात पचे पैंतीस, यहाँ पंद्रह आया। आप सबको गुना कीजिए, पंद्रह दूना हो जाएगा तीस, पंद्रह दूना तीस के जीरो, हाथ में बचा तीन, पंद्रह दूनी तीस और तीन तैंतीस, तीन सौ तीस आया। अब गुना इसको किससे कीजिए, एक सौ पाँच से कीजिए। जब ये दोनों को गुना करेंगे तो कितना आएगा आंसर, ये इतना आएगा चौंतीस हजार छह सौ पचास। ठीक है, ये इसको अगर गुना करेंगे चौंतीस हजार छह सौ पचास आएगा, गुना करके देख सकते हैं। ठीक है, एक सौ पाँच तैंतीस से तीन पच्चे पंद्रह के पाँच, हाथ में बच गया एक, तो हो गया यहाँ पर एक, फिर यहाँ तीन, फिर यहाँ पर आएगा तीन सौ पंद्रह, फिर यहाँ बचेगा पाँच और एक छः और चार और यहाँ तीन। ठीक है, अब यहाँ पर एक जीरो जो छोड़े थे ये वाला बैठा देंगे, कितना है चौंतीस हजार छह सौ पचास आया, तो वही ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। एकदम बेहद ही सिंपल क्वेश्चन था। चलिए चलते हैं सेकंड क्वेश्चन में। सेकंड क्वेश्चन क्या है भाई, बोला गया है एक वृत्त के अंदर अधिकतम आकार का एक वर्ग समाहित है। क्या बोला गया है, एक वृत्त के अंदर अधिकतम आकार का एक वर्ग समाहित है। यदि वृत्त की त्रिज्या 12 सेंटीमीटर हो तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा। जैसे कि एक वर्ग है, क्या है, एक वर्ग है जो वृत्त के अंदर में मौजूद है और सबसे बड़ा है। क्या है, सबसे बड़ा है। ठीक है, देखिए इस तरह से वर्ग बन सकता है। अगर चार बिंदु को मिला देंगे आपस में, ठीक है, तो कभी कंडीशन जरूर ऐसा आएगा कि भाई एक वर्ग बन जाए। क्लियर। अब यहां पर अब अधिकतम इसलिए बोला गया है, अधिकतम मतलब कि बड़ा वाला वर्ग तभी बन सकता है जब हम एकदम ये जो परिधि देख रहे हैं उसका बिंदु का उपयोग करेंगे। नहीं तो फिर ऐसा भी हो सकता है जैसे कोई वृत्त है, अब वृत्त के अंदर में ऐसा वाला वर्ग है तो ये छोटा हो गया ना, बड़ा हमको लेना है तो भाई ये तो लेना पड़ेगा बिंदुओं को, परिधि वाला बिंदु को। ठीक है, चलिए अब अगर ये वर्ग है बीच में मौजूद और उसका हमें क्या निकालना है, देखिए क्या बोला गया है, वृत्त के अंदर इतना, यदि वृत्त की त्रिज्या 12 सेंटीमीटर दिया गया है, वृत्त की त्रिज्या, अब यहाँ पर वृत्त का केंद्र होगा, अब ये इस केंद्र से कोई भी पॉइंट कहीं पर लीजिए, मान के चलिए मैं ये वाला पॉइंट लिए, अब ये वाला जो डिस्टेंस है वो कितना है, 12 सेंटीमीटर है। अब यहाँ से लेकर के यहाँ तक 12 सेंटीमीटर है, इसको भी यहाँ ये वाला भी मान सकते हैं आप 12 सेंटीमीटर, कोई दिक्कत नहीं है।
कि त्रिज्या भाई हर तरफ से सेम ही होता है, फिर या इस इधर से भी ले सकते हैं, इधर से ले सकते हैं। आप देख सकते हैं कि भाई ये जो वर्ग बन रहा है, ये वर्ग का एक्चुअली ये विकर्ण हो गया, जिसका लंबाई कितना है 12 सेंटीमीटर प्लस 12 सेंटीमीटर, मतलब कि 24 सेंटीमीटर। कितना है 24 सेंटीमीटर, इतना ही दिया गया है त्रिज्या, तो क्या हो जाएगा कितना 24 सेंटीमीटर। तो यहाँ सबसे पहले हम लिखेंगे सॉल्यूशन, क्या लिखेंगे सॉल्यूशन, और लिखेंगे वर्ग का क्षेत्रफल बराबर, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा कर्ण का स्क्वायर, क्या हो जाएगा कर्ण या फिर विकर्ण बोलिए, स्क्वायर डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा 2। अगर हमको विकर्ण पता हो तो फिर हम ये वाला फार्मूला भी लगा करके निकाल सकते हैं, या फिर आप चाहें तो फिर निकालिए, भुजा का भी मान निकाल सकते हैं। अगर हमको कर्ण पता हो तो फिर भुजा का भी मान निकाल सकता है, कोई बड़ी चीज नहीं है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर क्या होगा, जैसे कि आपको कंफ्यूजन लग रहा होगा कि भाई भुजा कैसे निकालेंगे। अरे भाई जैसे कि होता क्या है, अगर कोई वर्ग है, क्या है कोई वर्ग है, अब अगर इसकी भुजा ए है, वर्ग मतलब चारों भुजा बराबर होगी और 90 डिग्री की होगी, है कि नहीं, और इसका विकर्ण अगर कहा जाए तो इसका विकर्ण जो होता है वो होता है रूट टू ए। क्या होता है रूट टू ए, मतलब रूट टू ए का मान दिया गया है, तो रूट टू ए बराबर में हो जाएगा कितना, ये वाला बारह दूनी चौबीस, तो ये बराबर में कितना हो जाएगा चौबीस, और बटा में क्या हो जाएगा रूट टू हो जाएगा, है नहीं। इस तरह से भी कर सकते हैं। तो ये वाला भुजा निकला कि नहीं निकला, तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए इसको हम मिटा देते हैं। अब यहाँ पर क्या है, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण मेरा कितना है भाई 24 है, तो हो जाएगा 24 का स्क्वायर और डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा। 24 का स्क्वायर कीजिए तो कितना जाएगा 576 और बटा में 2, तो दो एकम दो, दो दूना चार, दो अट्ठी सोलह, दो अट्ठी सोलह कितना आया दो, दो सौ अट्ठासी सेंटीमीटर का स्क्वायर। ऑप्शन नंबर ए ही हो गया इसका आंसर। क्लियर, कोई दिक्कत यहाँ तक समझने में? चलिए चलते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन में। थर्ड नंबर क्या क्वेश्चन है भाई, सबसे पहले यहाँ लिखते हैं सॉल्यूशन। क्या बोला गया है देख लेते हैं। दो वृत्तों की त्रिज्या क्रमशः 5 सेंटीमीटर तथा 12 सेंटीमीटर है, उस नए वृत्त की त्रिज्या क्या होगी जिसका क्षेत्रफल दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के बराबर होगा। ठीक है, बहुत ही सिंपल है। यहां पर देखिए बोला क्या गया है उसको पहले नोट करना है, तभी क्वेश्चन बनेगा, अदरवाइज फिर आप फंस जाएंगे। तो यहां पर बोला गया कि भाई दो वृत्त है, एक वृत्त जिसका त्रिज्या क्या है 5 सेंटीमीटर, चलिए यहाँ पर 5 सेंटीमीटर है, और जो दूसरा वृत्त है उसका त्रिज्या कितना है 12 सेंटीमीटर है। कितना है 12 सेंटीमीटर। आप चाहेंगे तो एक ही में भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर उस नए वृत्त की त्रिज्या आपको ज्ञात करने के लिए कहा जाएगा। मान के चलिए हमको नया वृत्त बनाना है, उसकी त्रिज्या ज्ञात करना है, ठीक है, जिसका क्षेत्रफल दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के बराबर होगा। जो नया हम बनाएंगे ना उसका जो क्षेत्रफल आएगा ना, ये दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के योग के बराबर होगा, ऐसा आपको कहा गया है। ठीक है, बात समझ आई? तो यहां पर सबसे पहले आपको करना क्या है, इसका क्षेत्रफल आप अलग से निकालिए, इसका क्षेत्रफल अलग से निकालिए, दोनों क्षेत्रफल को क्या कीजिए ऐड कीजिए, दोनों क्षेत्रफल को ऐड कीजिए, ठीक है। और हाँ, और हाँ सबसे पहले आप मान लीजिए, माना माना नए नए वृत्त का त्रिज्या बराबर आर, यानी बड़ा वाला हम मान लेते हैं आर, ठीक है। तो बताइए इसका जो क्षेत्रफल आएगा, यानी जो नया वृत्त का जो क्षेत्रफल आएगा, मतलब कि आ, क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, वो किसके बराबर होगा, ये दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के योग के बराबर होगा। यही तो क्वेश्चन में कहा गया है कि नहीं। तो ये पहला वृत्त है, पहला वृत्त क्या है, वो जिसका त्रिज्या कितना है, पांच सेंटीमीटर, सब सेंटीमीटर में दिया गया है, तो जाएगा पाई आर स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर चलिए, यहाँ पर लिख देते हैं, पाई का मान हो जाएगा बाईस बटा सात और आर का स्क्वायर यानी कितना हो जाएगा, पांच का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। प्लस में अब इसका अगर क्षेत्रफल निकालना हो तो फिर हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, पाई का मान बाईस बटा सात और क्या हो जाएगा, बारह का स्क्वायर हो जाएगा। बाईस बटा सात को यहाँ पर कॉमन लीजिए, तो बाईस बटा अगर सात को कॉमन लेते हैं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर बचेगा पाँच पचे पच्चीस और प्लस में क्या बचेगा, बारह बारह ही एक सौ चवालीस, यही बचा है कि नहीं। अब यहाँ पर देखिए ये पाई का मान अगर बाईस बटा सात इधर रख देंगे और ये आर स्क्वायर रहेगा तो ये बाईस बटा सात बाईस बटा सात कहानी खत्म हो जाएगा, है कि नहीं। ये एक सौ चौवालीस होगा, सॉरी। अब यहाँ आर स्क्वायर, आर स्क्वायर बराबर में कितना आया, पच्चीस और चौवालीस कितना हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर हो जाएगा। और फिर यहाँ अगर आर का मान निकालना हो तो रूट अंडर कितना हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर। अब एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल आप निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। देखिए यानी बड़ा वाला जो त्रि बड़ा मतलब कि नया वाला जो वृत्त बनेगा ना उसका त्रिज्या कितना आ गया, तेरह सेंटीमीटर। सेंटीमीटर में लिख दीजिए, क्योंकि हम आर को क्या माने थे, ये नए वृत्त का त्रिज्या ही माने थे। और क्वेश्चन में पूछा था भाई उस नए वृत्त की त्रिज्या क्या होगी जिसका क्षेत्रफल दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के बराबर होगा। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए चलते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन में। सबसे पहले यहाँ लिखते हैं सॉल्यूशन। बोला गया है एक पहिया अट्ठासी किलोमीटर दूरी तय करने में, कितना किलोमीटर, अट्ठासी किलोमीटर दूरी तय करने में चार हजार चक्कर लगाता है, पहिए की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो पहिया जैसे कि मान के चलिए ये क्या है, पहिया है, व्हील है, ठीक है। अब इसकी त्रिज्या ज्ञात करने के लिए कहा जा रहा है, ठीक है। अच्छा आप बताइए, अगर हम इस पहिया का त्रिज्या अगर मान लिए आर और इसका निकालना हो आपको परिधि, तो परिधि बराबर क्या हो जाएगा, परिधि बराबर होता है टू पाई आर. क्या होता है, टू पाई आर होता है, <coughs> है कि नहीं, इतना होता है। अब यहां पर देख सकते हैं कि भाई ये जो ये जो पहिया है वो कितना चक्कर टोटल काटा है, चार हजार चक्कर। अब जब चार हजार चक्कर वो घूमा तब वो दूरी कितना तय किया, अट्ठासी किलोमीटर। मतलब अट्ठासी किलोमीटर, इसको आप अट्ठासी हजार मीटर भी कह सकते हैं, क्योंकि एक किलोमीटर में होता है हजार मीटर। आप अट्ठासी को हजार से गुना करेंगे तो अट्ठासी हजार मीटर हो जाएगा। तो इतना डिस्टेंस तय हुआ, कितना? अट्ठासी हजार डिस्टेंस टोटल तय हुआ। तो ये किसके बराबर होगा? जितना चक्कर लगाएगा कौन? पहिया। कितना चक्कर लगाया है? चार हजार चक्कर लगाया है। अब हम जानते हैं कि भाई एक चक्कर अगर लगाएगा, अगर पहिया एक चक्कर अगर घूम गया तो इतना डिस्टेंस कवर करेगा, कितना? टू पाई आर. तो ये टू पाई आर के बराबर हो जाएगा। बात समझ आई? फिर से समझिए, ये जो है अट्ठासी हजार किलो, मतलब कि अट्ठासी हजार मीटर पहिया जो है डिस्टेंस कवर किया है, है कि नहीं? और यहां पर कितना चक्कर लगाया है वो दिया गया है, तो उसे क्या किए हैं? गुना कर दिए हैं। अब गुना किसके साथ किए हैं? इसके साथ। अब ये वाला क्या चीज है? ये वाला है पहिया का जो बाहर का जो लंबाई है ना, जो परिमाप है ना, वो है। तो उससे उतना बार गुना कर देंगे कि भाई इतना बार राउंड किया है तभी ना जाकर के इतना अट्ठासी हजार मीटर तक तय किया है, है ना। जब ऐसा करेंगे आप फिर इसको क्या कीजिए, कैलकुलेट कीजिए। यहाँ पर काट सकते हैं एक दो तीन जीरो, एक दो तीन जीरो, चार एकम चार, बाईस चौक अट्ठासी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ बाईस बराबर में, ठीक है। अच्छा ये भी कट जाता है, छोड़िए, दो और पाई का मान हो जाएगा बाईस बट्टा सात और ये क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। क्लियर। ये बाईस और ये बाईस कट गया, सात इधर गुना में हो जाएगा, बाईस से कम बाईस, सात एक कम हो जाएगा सात और बटा में दो, मतलब आर का मान आ जाएगा सात बटा दो। अब जब आर का मान सात बटा दो आया मतलब कि थ्री पॉइंट फाइव, ये थ्री पॉइंट फाइव किसमें आएगा, मीटर में आएगा, क्योंकि ये सब सारा चीज किसमें था, मीटर में था। यानी रेडियस जो है इस पहिए का वो कितना होगा, थ्री, थ्री पॉइंट फाइव मीटर होगा। कितना, थ्री पॉइंट फाइव मीटर। तो देखिए कहां पर ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको कठिन लग रहा होगा, हो सकता है अगर आप पहले ऐसे क्वेश्चन को नहीं बनाए होंगे तो, तो वैसे ही क्वेश्चन हम लेकर आए ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाए, क्योंकि बेसिक बेसिक चीजें जो है तो क्लियर है ही नहीं। हम तो थोड़ा सा एग्जाम्पल वगैरह भी मतलब कि बताकर बता ही दिए हैं, तो फिर ये सब क्वेश्चन बन जाना, बन जाना चाहिए। और अगर नहीं बनता था और अभी एक बार देख लिए तो प्रैक्टिस भी खुद से करना है, ऐसा नहीं केवल वीडियो देख करके छोड़ देना है कि हाँ भाई बन जाएगा एग्जाम में, ऐसा होता नहीं है, ठीक है। रिविजन तो करना ही होगा। चलिए अब यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर भी लिखते हैं सॉल्यूशन क्या है, पढ़ते हैं जरा। बोला गया है एक वृत्ताकार मैदान के बाहर, एक वृत्ताकार मैदान है उसके बाहर 3.5 मीटर चौड़ी सड़क है। यदि मैदान की परिधि 44 मीटर हो तो 30 मीटर प्रति वर्ग, मतलब कि 30 रुपया प्रति वर्ग मीटर की दर से सड़क ठीक करने का खर्च कितना होगा। देखिए एक वृत्ताकार मैदान है, ये है वृत्ताकार मैदान, ठीक है, टेढ़ा मेढ़ा बन रहा होगा, ठीक है, एकदम जल्दीबाजी में बना रहे हैं। और उसके बाहर क्या है, सड़क है। थोड़ा सा इससे और बड़ा बना लेते हैं। ये है वृत्ताकार मैदान और इसके बाहर क्या है, सड़क है, जिसका चौड़ाई दिया गया है, ये सड़क है।
चलिए, अब इस सड़क का जो चौड़ाई है वो कितना दिया गया है, देख लीजिए 3.5 मीटर, 3.5 मीटर। और साथ में वृत्ताकार इतना चौड़ी सड़क यदि मैदान की परिधि 44 मीटर हो, अब इस मैदान की जो परिधि है ना, इस मैदान की परिधि वो दिया गया 44 मीटर, ठीक है। तो त्रिज्या यहां से यहां तक ये वाला जो त्रिज्या है उसको हम मान लेते हैं आर, मैदान वाला त्रिज्या माने हैं आर। तो हम जानते हैं कि परिधि बराबर क्या चीज होता है, परिधि, परिधि बराबर क्या चीज होता है, टू पाई आर, ये तो फार्मूला है, हम आपको पहले बताए हैं। परिधि दिया गया है कितना, 44 मीटर, कितना है 44 मीटर, तो यहाँ हो जाएगा 44 बराबर में यहाँ हो जाएगा 2, पाई का मान बाईस बटा सात और ये आर का आर ही रहेगा। बाईस से कम बाईस, बाईस दूना चवालीस, दो एक कम दो, दो एक कम को ये सात इधर आ जाएगा तो आर बराबर में कितना आ गया 7 मीटर। मतलब उस मैदान का जो त्रिज्या है वो कितना है, 7 मीटर है, ठीक है। ये वाला कितना है, 7 मीटर है, ठीक है। चलिए अब यहां पर क्वेश्चन में क्या पूछा गया ये आप ध्यान दीजिए। यहां बोला गया है कि 30 रुपया प्रति वर्ग मीटर की दर से सड़क ठीक कराने का खर्च कितना होगा। तो कुल मिलाकर के यहां पर आपको सड़क का क्षेत्रफल निकालना होगा, तभी ना आप रुपया निकाल सकते हैं कि भाई कितना रुपया खर्च होने वाला है वहां पर, है कि नहीं। तो सड़क का क्षेत्रफल निकालने के लिए यहां पर देखिए वही वाला वृत्ताकार जो वलय था, ठीक है, वलयाकार वृत्त जिसको बोल सकते हैं या फिर वृत्ताकार वलय, उसका क्षेत्रफल यहां पर क्या करेंगे, निकालेंगे। तो यहां पर सबसे पहले बड़ा, ये जो पूरा अगर हम बड़ा ले लेंगे तो बड़ा वृत्त का क्षेत्रफल, मतलब यहां से लेकर के यहां तक त्रिज्या, ये वाला आर था, ये वाला क्या था, ये वाला आर, और इसका डिस्टेंस कितना आया 7 मीटर, और यहां से यहां तक तो भाई 3.5 है, ये नहीं है, ये है, है कि नहीं। जब पूरा जोड़ेंगे तो फिर 10.5 मीटर आएगा, बस आ रही है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, सड़क का क्षेत्रफल, यहाँ लिख देते हैं सड़क का, या फिर हाँ सड़क का क्षेत्रफल बराबर हो जाता है, क्या हो जाता है भाई, मैदान या फिर सड़क, सड़क सहित मैदान का क्षेत्रफल माइनस क्या हो जाएगा, मैदान का क्षेत्रफल। अब इसका मतलब क्या हुआ, सड़क सहित मैदान का क्षेत्रफल, मतलब सड़क भी ले रहे हैं और मैदान भी ले रहे हैं, उसका क्षेत्रफल में से क्या करेंगे, इस मैदान के क्षेत्रफल को अगर हम हटा देते हैं, माइनस कर देते हैं, तो इस सड़क का क्षेत्रफल निकल जाता है। सिंपल सी बात है। चलिए तो अब यहाँ क्या करेंगे, सड़क सहित अगर मैदान का क्षेत्रफल निकालना हो तो हम जानते हैं कि भाई यहाँ से यहाँ तक 7 है और यहाँ से यहाँ तक 3.5, तो कुल मिलाकर के 10.5 हो जाएगा रेडियस पूरा अगर लेते हैं तब, सड़क सहित मैदान लेते हैं तब, है कि नहीं, 10.5। और हम जानते हैं यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसको हम मान लेते हैं पाई आर स्क्वायर, मतलब बड़ा रेडियस को आर स्क्वायर, और अगर घटाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। यहाँ पर क्या कीजिए, पाई को कॉमन लीजिए, ये कैपिटल आर का स्क्वायर, कैपिटल आर का स्क्वायर माइनस में स्मॉल आर का स्क्वायर, अब कैपिटल आर के जगह पर क्या रखाएगा, यहाँ पाई हो जाएगा, कैपिटल आर के जगह पर दस दशमलव पाँच रखाएगा, तो हो जाएगा यहाँ पर दस दशमलव पाँच का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, माइनस में स्मॉल यानी मैदान वाला त्रिज्या कितना है, सात है, त्रिज्या क्या हो जाएगा, सात का स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ आगे बढ़िए, ठीक है, ये पाई का मान आप चाहेंगे तो बाईस बटा सात रख सकते हैं। फिर यहाँ हो जाएगा गुना ब्रैकेट में दस दशमलव पाँच का अगर स्क्वायर करेंगे तो पाँच पच्चीस पच्चीस, ठीक है, और दस में एक जोड़िए ग्यारह, ग्यारह को दस से गुना कीजिए तो एक सौ दस, ठीक है। अब यहाँ एक अंक के बाद दशमलव है तो दो अंक के बाद दशमलव बढ़ जाएगा, क्योंकि यहाँ स्क्वायर किए ये जीरो है, ठीक है। और माइनस कितना करना है, सात का स्क्वायर करेंगे सत्य सत्य कितना हो जाएगा, उनचास हो जाएगा। अब घटाइए, ठीक है, इसमें से क्या करेंगे, इसको घटाएंगे। चलिए इसको थोड़ा सा हम क्या करते हैं, छोटा करते हैं, ये यहाँ ले आते हैं ऐसे।